MHCET 2024 law entrance examination जो है आप उसको यहाँ पर एक्सेल करना चाहते हैं, आप उस एग्जामिनेशन में बहुत अच्छे नंबर स्कोर करके अपने आप के लिए एक बहुत ही अच्छा कॉलेज जो है वो प्राप्त करना चाहते हैं, but you have been always waiting for a comprehensive session जो कि आपको पूरी तरह से मदद कर पाए कि क्या वो चीज़ें हैं जो आपको एग्जामिनेशन में पढ़नी है, किस तरीके से पढ़नी है और कैसे ये जो चीज़ है आपके एग्जामिनेशन में आपको मदद कर सकेगी ताकि आप ज़्यादा बेहतर जो है यहाँ परफॉर्म करें। इन सभी चीज़ों पर आज यहाँ पर जिक्र जो है वो किया जाने वाला है। मैं स्वागत करता हूं आप सभी का इस चैनल पे, that is Unacademy CLAT. मेरा नाम है Aditya Rai and I am a senior faculty for law, जो कि सभी बच्चों को यहाँ पर मदद करते हैं अपने लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी करने के लिए। हाउएवर, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक निवेदन है मेरा, I have a small request that if in case possible please do hit that like button, and अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then trust me, आप बहुत अच्छा कंटेंट, बहुत अच्छे जो फैकल्टीज हैं इंडिया के टॉप फैकल्टीज, उनके द्वारा जो किया जा रहा है यहाँ पर उसको शायद मिस आउट कर रहे हैं। तो इसीलिए जल्द से जल्द सेशन को जो है वो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए, तो आज हमारा जो यहाँ पर बात करने का उद्देश्य है that is where we are talking about MHCET examination. MHCET examination के फॉर्म्स दो प्रकार के एग्जामिनेशन के लिए होते हैं। एक है आपका 3 ईयर LLB और दूसरा है आपका 5 ईयर LLB। दोनों के ही फॉर्म्स अब आउट हो चुके हैं और फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जिसके लिए अगर आप चाहें तो मेरा एक और सेशन इसी चैनल पर है फॉर्म फिलिंग को लेकर, उसको जाकर आप एक बार जरूर देखिएगा, वहां पर आपको एक आइडिया मिलेगा एज टू क्या वो चीजें हैं जो कि आपको करना अनिवार्य है और किस तरीके से आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अभी सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर about the pattern of the examination. जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे, आपके लिए मैंने एग्जामिनेशन का पैटर्न जो है वो यहां पर लिख रखा है। अगर हम MHCET law examination का पैटर्न देखें तो वो 3 ईयर और 5 ईयर इन दोनों के लिए ऑलमोस्ट सेम है, सिर्फ एक चीज का अंतर है एंड that is कि जो आपका 3 ईयर एग्जामिनेशन होगा MHCET law का, उसमें आपको कहीं पर भी मैथ्स यानी कि क्वांटिटेटिव टेक्निक्स देखने को नहीं मिलेंगी, जो कि आपको 5 ईयर में जरूर देखने को मिलेगी, जहां पर आपके 10 मार्क्स जो हैं वो अलॉटेड है फॉर मैथमेटिक्स। हाउएवर, जैसा कि मैंने पहले भी सेशंस में बताया है, मैं आपको फिर से बता देता हूं कि ये जो पूरे के पूरे आपके मैथ्स के क्वेश्चंस हैं ये बहुत ज़्यादा हायर लेवल के नहीं हैं, ये आपके टेंथ लेवल के ही हैं। एंड टेंथ लेवल के होने के साथ साथ इनका जो डिफिकल्टी लेवल होगा वो भी इजी ही होगा। तो अगर आप बिल्कुल भी मैथ्स नहीं भी जानते हैं और थोड़ा बहुत भी अगर आप यहां से करना शुरू कर देते हैं, देन इतनी मेरी गारंटी है कि आप आराम से छह से सात नंबर आउट ऑफ टेन जो है वो इजीली ला सकते हैं। तो इसीलिए आप पहले घबराइएगा नहीं। चलिए अब हम करते हैं आगे बात कि आखिर वो कौन-कौन से सब्जेक्ट मैटर हैं जिन पे सर हमको यहाँ पर टेस्ट किया जाने वाला है। तो जैसा कि आपको पता होगा आपका क्लैट एग्जामिनेशन होता है, कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट, जिनमें से बहुत सारे बच्चे यहाँ पर जो होंगे उन्होंने क्लैट एग्जामिनेशन दिया होगा 2024 का, और शायद जो हवाएं हैं वो आपके फेवर में नहीं थी, इसीलिए अब आप एक तरह से ढूंढ रहे हैं ऑप्शंस जो कि बेटर हो सकते हैं आपके लिए। तो MHCET comes out to be a very good choice. तो यहां पर मैं आपको बता दूं जिन सब्जेक्ट मैटर्स पे आपको टेस्ट किया जाता है क्लैट पे, that is legal reasoning and legal aptitude, general knowledge and current affairs, logical reasoning and analytical reasoning, English और मैथ्स। ये पांचों के पांचों सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो कि आपके क्लैट एग्जामिनेशन में भी आते हैं। लेकिन मैं यहां पर कुछ सब्जेक्ट्स को हाईलाइट करना चाहूंगा जिनमें सबसे इंपॉर्टेंटली आता है आपका analytical reasoning. Analytical reasoning as such आपको क्लैट में उतना ज्यादा देखने को नहीं मिलता है, इसीलिए मैं कहता हूं कि इसके लिए आपको थोड़ा स्पेशल एफर्ट यहां पर डालना पड़ेगा। साथ ही साथ जब हम बात करते हैं यहां पे जनरल नॉलेज की, इसका वेटेज थोड़ा सा ज्यादा होता है, जिसके लिए मैं आपको अभी बता दूंगा कि प्रिपरेशन कैसे करनी है, तो हम उस चीज पे फोकस कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम एग्जाम पैटर्न को समझ रहे हैं। यहाँ पर ये मैं बात कर रहा हूं फाइव ईयर एलएलबी की। फाइव ईयर एलएलबी में आप देख सकते हो ये पांच सेक्शंस होते हैं, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं ताकि आपको एक क्लैरिटी रहे। एंड अगर हम बात करते हैं थ्री ईयर एलएलबी की, तो उसमें आपका ये जो सब्जेक्ट मैटर है this is not there, not there in three year, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। तो इस तरीके से अगर आप यहां पर देख पाएंगे तो फाइव ईयर के सब्जेक्ट मैटर्स मैंने आपको बता दिए, सिमिलरली थ्री इयर्स के सब्जेक्ट मैटर्स जो है वो मैंने आपको बता दिए जिन पे आपको टेस्ट किया जाने वाला है। अब बात करते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस की। अगर बात की जाए नंबर ऑफ क्वेश्चंस की, तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहां पर 150 होने वाले हैं, 150, जिसको आंसर देने पर, हर एक क्वेश्चन पे सही आंसर देने पर आपको वन मार्क मिलेगा। हर सही आंसर देने पे वन मार्क और हर गलत आंसर देने पे सर कितना माइनस होगा?
Come on, eureka moment. Why? Because there is no negative marking. किसी भी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग आपको यहां पर देखने को नहीं मिलेगी। उनके लिए बेहतर है जो बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या हमें ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो बिल्कुल भी डरने की आवश्यकता नहीं है, बिकॉज यहाँ पे आपको पूरे के पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। एंड ट्रस्ट मी, जितना टाइम आपको यहाँ पर अलॉटेड होगा उस टाइम से आधे घंटे पहले आप पेपर करके फ्री हो जाओगे। ठीक है, ये चीज मैं आपको बता दे रहा हूं। चलिए अब बात करते हैं मोड ऑफ एग्जामिनेशन। तो सर मोड ऑफ एग्जामिनेशन जो है वो ऑनलाइन होने वाला है, ऑनलाइन आपका ये टेस्ट होगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि किन किन सब्जेक्ट मैटर्स पे आपको टेस्ट किया जाएगा, कितना टाइम आपको दिया जाएगा, प्लस नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं है जो कि आपके लिए एक प्लस पॉइंट हो सकता है। और साथ ही साथ यहाँ पे क्वेश्चन, हर क्वेश्चन सही करने पे एक मार्क आपको जरूर मिलने वाला है। चलिए तो ये हो गया हमारा एग्जाम पैटर्न। अब हम बढ़ते हैं आगे और हम यहां पर अब पता कर रहे हैं अबाउट द वेटेज. वेटेज यानी कि हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर किस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं, ताकि हमको एक आइडिया लग जाए कि किस पे हमको कितना ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। तो यहां पहले हम बात कर रहे हैं किसकी, यहां हम पहले बात कर रहे हैं 5 ईयर एलएलबी की। ठीक है, 5 ईयर एलएलबी में आप देखिए legal aptitude and legal reasoning, legal aptitude and legal reasoning पे आपको इन टोटल 40 क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाएंगे। एंड जैसा कि आपको पता है 1 मार्क फॉर एवरी क्वेश्चन, तो इसमें मैक्सिमम मार्क्स आपके 40 होने वाले हैं। सिमिलरली अगर हम general knowledge with current affairs की बात करें तो यहां पर 30 क्वेश्चंस जो है वो आपसे पूछे जाने वाले हैं, 30। अगर हम बात करते हैं लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग की, अगेन यहां पर 40 क्वेश्चंस हैं। अगर हम बात करते हैं इंग्लिश की, यहां पर आपको 30 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। एंड क्वांट यानी कि मैथ्स की अगर बात की जाए तो केवल और केवल 10 क्वेश्चंस आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से वेटेज जो है ये 5 ईयर एलएलबी के लिए रखा गया है। अगर आप ध्यान से देखेंगे गाइज एंड गर्ल्स तो लीगल और लॉजिकल मिलाकर आपका 80 मार्क्स जो है आउट ऑफ 150 बनाता है, यानी ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट आपके हाफ से भी ज्यादा जो है वो किसमें है, वो केवल और केवल लीगल एंड लॉजिकल रीजनिंग है। इसीलिए मैं कहता हूं कि प्लीज डू मेक श्योर कि आप लीगल रीजनिंग और लॉजिकल रीजनिंग पे थोड़ा ज्यादा फोकस करें, आप एनालिटिकल रीजनिंग पे ज्यादा फोकस करें, बिकॉज ये चीज आप लोगों ने क्लैट में नहीं पढ़ी होती है, राइट। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो current affairs and GK and आपका जो इंग्लिश सब्जेक्ट है, इन दोनों को मिलाकर 60 मार्क्स हो रहे हैं। 60 मार्क्स यानी अगेन अप्रोक्सीमेटली आपका हाफ ऑफ द मार्क्स जो है उससे थोड़ा सा कम हाउएवर, बट वो भी इतना ही वेटेज है। एंड केवल और केवल 10 मार्क्स जो है वो किसके हैं? तो 10 मार्क्स केवल आपके मैथ्स के हैं। तो अगर आप मैथ्स में से 10 में से 6 नंबर भी ले आते हो, 5 नंबर भी ले आते हो, तब भी आई वुड कंसिडर कि आप बहुत सेफ जोन में हो और आप टॉप इंस्टीट्यूट जो है वो पा सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं सर उनकी जो कि 3 ईयर की तैयारी कर रहे हैं। 3 ईयर के बच्चों के लिए आप देख सकते हो वेटेज कुछ इस प्रकार का है, क्योंकि यहाँ मैथ्स नहीं होती है इसलिए वेटेज थोड़ा सा रिवाइज है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। लीगल एप्टीट्यूड में आपको 30 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, जीके एंड करंट अफेयर्स में आपको 40 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, लीगल लॉजिकल रीजनिंग और एनालिटिकल रीजनिंग में आपको 30 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और इंग्लिश में आपको 50 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो कुछ इस तरीके से आपका यहां पर डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो है, क्योंकि यहां पर इंग्लिश को सबसे ज्यादा महत्वता दी गई है, फिर उसके बाद आपके करंट अफेयर्स और जीके को, फिर इक्वल वेटेज जो है वो logical as well as legal reasoning को यहां पर दिया गया है। तो आई बिलीव अब जितना भी हमारा एग्जाम पैटर्न है अलॉन्ग विद द वेटेज, ये चीज हमने यहां पर डिस्कस कर ली है और आपको इस चीज में अब किसी भी प्रकार का डाउट नहीं होगा। चलिए अब बात करते हैं आगे। Sir the question is how to approach these, these subject matters, आखिर इनकी तैयारी हमें कैसे करनी चाहिए, क्या कुछ, अ, स्पेसिफिक तरीके आप हमें बता सकते हैं? बिल्कुल, अगर हम लीगल एप्टीट्यूड और लीगल रीजनिंग की बात करें सबसे पहले तो आपको बता देते हैं लीगल एप्टीट्यूड और लीगल रीजनिंग में आपको कुछ अलग-अलग बेसिक लॉज जो होते हैं वो कवर करने पड़ेंगे, क्योंकि यहां पर आपको लीगल रीजनिंग और लीगल एप्टीट्यूड दोनों पूछा जाने वाला है। तो yes, it requires you to remember some of the laws, the basic ones. For example, आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के बारे में पता होना चाहिए एंड उसके अंदर you should know about the fundamental rights. आपको पार्लियामेंट के बारे में पता होना चाहिए, प्रेसिडेंट के बारे में पता होना चाहिए, वाइस प्रेसिडेंट के बारे में पता होना चाहिए। इस प्रकार की कुछ चीजों के बारे में आपको एक बेसिक आइडिया जो है वो लेना पड़ेगा। सिमिलरली आपको law of torts, law of contract, इन सभी का एक बेसिक आइडिया, कुछ इंपॉर्टेंट लैंडमार्क जजमेंट्स, इन सभी को पढ़ना होगा। तो प्लीज डू मेक श्योर कि आप ये मत समझ के जाएं कि जैसे क्लैट में होता है कि आप केवल और केवल वहां जाएंगे और वहां जाने के बाद आपको पैराग्राफ मिलेगा, आप उससे ही रीड करके आंसर दे सकते हो। ऐसा नहीं होगा। यहां पर इट इज ऑल्सो टेस्टिंग कि आपका सब्जेक्ट मैटर नॉलेज कितना है, इसलिए you will have to remember some of the basic laws.
इसीलिए I would say आप कोई भी एक स्टैंडर्ड बुक जो है वो रेफर कर सकते हैं। आप यूनिवर्सल रेफर कर सकते हो, एपी भारद्वाज रेफर कर सकते हो, जो भी बुक आप एक स्टैंडर्ड रेफर करना चाहें you can do it. Other than that सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है, ध्यान दीजिएगा, क्लैट 2020 से आप लोगों को पता होगा पैटर्न चेंज हुआ है, बट उसके पहले जो पैटर्न चलता था वो 2008 से वैसा ही चल रहा है। तो आपको क्या करना है, क्लैट का 2008 से लेके 2019 तक का जितना भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, इन सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को आपको जो है बहुत अच्छे से यहां पर करना है। ठीक है, मैं फिर से बता देता हूं, क्लैट 2008 से लेके 2019 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को अगर आप कर लेंगे तो आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, मॉक्स की आवश्यकता लीगल के लिए नहीं पड़ेगी, प्लस आप अक्वेंट हो जाएंगे प्रिंसिपल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन से और साथ ही साथ अदर एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चंस जो आपको बनने चाहिए। तो इतनी एक्सरसाइज अगर आप लीगल के लिए कर लेते हो, I am pretty much sure कि आप अपने, आ, अपने इस एग्जामिनेशन में एक्सेल कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको कोई कराए तो मैं आपको बता देता हूं, फोर ओ क्लॉक रोजाना मंडे टू सैटरडे हमारी यहाँ पर क्लास होती है। उस क्लास में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं आप सभी बच्चों के साथ, तो डेफिनेटली आपको रियल टाइम में ये पूरे क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। इसके बाद आते हैं आगे। सर ये तो हो गया हमारा लीगल का पार्ट, बट अगर अब हम बात करते हैं जनरल नॉलेज की, जो कि बच्चों के लिए एक तरह से गले की हड्डी भी मैं कंसिडर करूंगा फंसी हुई, ऐसा आपको लग रहा होगा, बट इतना कुछ ये डिफिकल्ट नहीं है। अगर हम बात करें जनरल नॉलेज की, then I would say there is a book which is known as Lucent's GK. बहुत फेमस बुक है। आपके घर में अगर कोई भी सीनियर आपके भाई बहन किसी भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उन्होंने जरूर ये बुक जो है ली होगी, आप उनसे कंसिडर कर सकते हैं, वो आपको ये बुक देने में आ, मदद करेंगे। तो ल्यूसेंट की जो ये जीके है, इस बुक से आपको कुछ चीजों को रेफर करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, आप इससे हिस्ट्री के बारे में पढ़ें, आप इस बुक में से पॉलिटी पढ़िए, आप इस बुक में से इकोनॉमिक्स के टर्म्स पढ़िए, इकोनॉमिक्स के टर्म्स, आप इसमें से ज्योग्राफी पढ़िए। इतनी बेसिक चीज कम से कम आप कर लीजिए ताकि जनरल नॉलेज के जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो सभी के सभी आपको जो है वो बन जाए। ठीक है, तो ये एक्सरसाइज तो हो गई आपकी जनरल नॉलेज के लिए। बट फॉर करंट अफेयर्स हम क्या कर सकते हैं? करंट अफेयर्स के लिए आप क्या कर सकते हो कि देर आर वेबसाइट्स जैसे कि जी के टुडे, या फिर देर इज अ वेबसाइट जैसे कि अफेयर्स क्लाउड।
इस प्रकार की वेबसाइट्स पे जाके आप क्या कर सकते हैं, अपने जो एमसीक्यूज होंगे करंट अफेयर्स के उनको आप कवर करने की कोशिश करें एंड जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन पे ज्यादा फोकस करें। याद रखिएगा कि affairs cloud at times banking की तरफ थोड़ा ज्यादा, अ, जो है डिविएट हो जाता है, तो आप बैंकिंग पोर्शन को ज्यादा डीप में मत करिएगा, रादर आप नेशनल न्यूज और इंटरनेशनल न्यूज पे ज्यादा फोकस करिएगा, बिकॉज वही है जो आपको एग्जामिनेशन में आएगी। एज सच किस बैंक के कि, किनको जो है अपॉइंट किया गया as a chairman, until and unless it is very much of national importance, आपको वो करने की आवश्यकता नहीं है। तो इस हिसाब से थोड़ी सिलेक्टिव स्टडी आप करेंगे तो आपकी इफेक्टिव स्टडी हो जाएगी। ये हुआ जी आपका लूसेंट का। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं लॉजिकल रीजनिंग और एनालिटिकल रीजनिंग, तो ये एनालिटिकल रीजनिंग वाला जो पार्ट है ये बच्चों के लिए थोड़ा सा नया होता है, इसलिए मैं आपको बताऊंगा इंडिया की बेस्ट बुक कंसिडर की जाती है and that book is M K Pandey. आप इस बुक को रेफर कर सकते हैं, डेफिनेटली ये बुक जो है आपको बहुत मदद करेगी। साथ ही साथ आप चाहें तो अरिहंत नामक बुक जो है ये भी रेफर कर सकते हैं, ये आपको ब्लड रिलेशंस वगैरह वगैरह चीजें थोड़ा बेहतर तरीके से करने में मदद करेगा। तो इस तरीके से आप अपना लॉजिकल रीजनिंग और एनालिटिकल रीजनिंग को भी कवर कर सकते हैं। अब बात आती है इंग्लिश की। इंग्लिश में जो क्वेश्चंस आएंगे वो आपको दो प्रकार के या रादर इस प्रकार के आएंगे कि ग्रामर आपको जो है, अ, दे दी जाएगी, अ, सही करने के लिए ग्रामेटिकल चीजें। सेकेंडली आपको जो है कहा जाएगा कि आपको पैराजम्बल्स जो हैं उसको ठीक करना है या कुछ पैसेजेस आएंगे। तो इन सभी के लिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि ग्रामर के लिए आप एक बुक है जिसका नाम है रेन एंड मार्टिन। ये रेन एंड मार्टिन बुक जो है इसको ग्रामर के लिए बेस्ट बुक कंसिडर किया जाता है। आईसीएसई बोर्ड की एक पतली सी बुक है, आप चाहें तो इसको जरूर पढ़िएगा, ये आपको डेफिनेटली मदद करेगा आपके ग्रामर को इंप्रूव करने में। तो अगर आप इतना कर लोगे इंग्लिश आपका अच्छा हो जाएगा। बाकी वोकैब के लिए आई वुड सजेस्ट कि अभी कोई बुक पढ़ने मत जाना, क्योंकि बुक पढ़ने जाओगे तो मुझे ऐसा लगता है कि टाइम ज़्यादा लगेगा और याद कम रहेगा। तो बेहतर तरीका ये होगा कि आप यूट्यूब का फ़ायदा उठाएं एंड ऑनलाइन सोर्सेज पे जाकर आप ऐसा अगर टाइप करेंगे कि vocabulary for law entrance examinations, vocabulary, uh, for competitive examinations, तो आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे। उन पर्टिकुलर वीडियोस से आप जो है वर्ड्स को निकाल कर लिख सकते हैं एंड डेफिनेटली वो आपको मदद करेंगे। अगर आपने ऐसे दो तीन सौ चार सौ वर्ड्स भी लिख लिए, that is more than enough. And उसको लिखने में मुश्किल से आपको अगर दो घंटे डेली भी देते हैं आप तो पाँच से छः दिनों में आपका ये कार्य हो जाएगा। तो इस तरीके से आप देखिए मैंने यहाँ पर आपको हेल्प की है सारे के सारे सब्जेक्ट्स को कवर करने में। अब बात आती है कि सर प्लस पॉइंट क्या है MHCET का? तो आपको बता दें प्लस पॉइंट MHCET का निकालने का ये है कि आपको इंडिया के कुछ टॉप कॉलेजेस जिनका नाम बहुत ज़्यादा माना जाता है, जहां से इंडिया के बहुत सारे चीफ जस्टिसेस निकले हैं, जहां से इंडिया के बहुत सारे पॉलिटिशियंस निकले हैं, जहां से हमारे कुछ फ्रीडम फाइटर्स ने भी लॉ किया था। जी हाँ, तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने यहाँ से अपनी पढ़ाई कर रखी है, तो आप यहाँ से अपनी जो है तैयारी कर सकते हैं और ये कॉलेज आप अवेल कर सकते हैं। करना क्या है, MHCET क्रैक मिलेगा कौन सा college? Sir government law college, जिसको GLC मुंबई के नाम से जानते हैं, या फिर ILS Pune, that is ILS law college. इन सभी कॉलेजेस में आप जा सकते हैं जहां पर आपकी फी जो है वो भी सब्सटैंशियली बहुत कम होती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम GLC मुंबई की बात करें तो हार्डली सेवन थाउजेंड रुपीज आपकी फी होगी। एंड इसके अलावा आप लोगों को बहुत अच्छा एक्सपोजर दिया जाएगा। एंड डेफिनेटली GLC मुंबई का एलुमनाई बेस जो है वो बहुत स्ट्रांग है, जिसकी वजह से आपको लॉ फ्रेटर्निटी में बहुत ज्यादा मौके जो है वो मिल सकते हैं। अदर देन दिस, अब सवाल यह है कि सर एंड मैम अगर हम इस एग्जामिनेशन को क्रैक करना चाहते हैं तो हमारी बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या होनी चाहिए, किस तरीके से हम अपने इस एग्जामिनेशन को प्रिपेयर कर सकते हैं। लास्ट तक रुकिएगा, कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हैं, ध्यान से एक एक चीज देखिए। सबसे पहली चीज है to have your own strategy. जी हाँ, आपको अपनी खुद की एक strategy बनानी पड़ेगी। You will not be required to follow somebody else's strategy. आपको ये समझना होगा हर किसी का स्टार्टिंग पॉइंट अलग है। किन्हीं बच्चों को मैथ्स अच्छे से आती होगी, किन्हीं बच्चों ने लीगल पढ़ रखा होगा, किन्हीं बच्चों ने जो है लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग पढ़ रखा होगा, तो सबका स्टार्टिंग पॉइंट डिफरेंट है। चूंकि स्टार्टिंग पॉइंट डिफरेंट है, आई डोंट थिंक कि जर्नी में आपको कैसे ट्रैवल करना है ये सबका सेम होना चाहिए। आपको उसी हिसाब से अपनी जर्नी जो है वो डिसाइड करनी है। एंड में पहुंचना कहाँ है ये सबका सेम है, तो प्लीज मेक श्योर कि जर्नी को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज करें कि किस तरीके से मैं वहां तक पहुंच सकता हूं या पहुंच सकती हूं। ठीक है, तो अपनी strategy बनाइए, बिना strategy के सर काम नहीं होगा। इसके अलावा स्टैंडर्ड स्टडी मटेरियल को ही रेफर करें। आपको मार्केट में ऐसे बहुत सारा मटेरियल फ्लड होते दिखेगा इस टाइम पे। इंस्टाग्राम पे, आपको फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे मैसेजेस आ रहे होंगे कि ये जो है टू हंड्रेड रुपीज़ में सारी बुक्स ले लीजिए, वन फिफ्टी रुपीज़ में ये मिल जाएगा, टू हंड्रेड रुपीज़ में ये मॉक टेस्ट मिल जाएगा। इन सभी के पीछे मत भागिएगा। अगर आप इन सभी के पीछे भागते हो और कहीं भी अगर आप उन चीज़ों को पढ़ने में लग जाते हो, आप समय भी खोगे और अगर खुदा ना खास्ता सही टाइम रहते आपको वापस नहीं खींचा गया उन चीज़ों से, तो आप अपना अटेम्प्ट भी वेस्ट कर लोगे और अल्टीमेटली आपका साल वेस्ट होगा। इसलिए हमेशा कहते हैं स्टैंडर्ड बुक्स को रेफर करें, जो सबको ही रेफर कर रहे हैं उसमें आपको उतनी ज़्यादा कोई त्रुटियां देखने को नहीं मिलेंगी। And at the same time since everybody, every topper, every aspirant is going through the same, तो उससे ही ज्यादातर क्वेश्चंस जो हैं वो भी बनाए जाते हैं या उससे ही इंस्पायर होकर क्वेश्चंस जो हैं वो बनाए जाते हैं।
चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, यस, हर अर्जुन को अपना कृष्ण चाहिए होता है, ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपके पास एक अच्छा मेंटोर है, डेफिनेटली वो आपकी स्किल्स को जानकर किस तरीके से ब्रश अप करके आपको और आगे ले जाया जाए, जो आपकी गलतियाँ हैं वहाँ पर आपको गाइड करे, जहाँ पर आप कमजोर पड़ रहे हो वहाँ पर आपकी ताकत बन के खड़ा होए। ऐसा मेंटोर आपके लिए जरूरी है जिनसे आप अपनी तैयारी के बारे में बात करें, आप अपनी कंडीशन के बारे में बात करें, क्योंकि किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए दशा और दिशा ये दोनों ही चीजें जो हैं वो आपकी एकदम परिपक्व होनी चाहिए, एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। इसीलिए मैं कहता हूं find a good mentor for yourself, ताकि ये मेंटोर जो हैं वो ऑलरेडी चूँकि घाट घाट का पानी पी के बैठे होंगे, उन्होंने जो गलतियाँ की हैं या जो गलतियाँ करते लोगों को देखा है वो आपको बताएँगे कि आपको कैसे ये गलतियाँ नहीं करनी है। ठीक है जी। इसके अलावा यस, आपकी जनरेशन सबसे ज्यादा ब्लेस्ड जनरेशन है, तो इसीलिए सब कुछ चीजें आपको ऑनलाइन मिल जाती हैं। बट मैं इसी चीज को कहता हूँ कि जब हमारे पास सब कुछ होता है तो सबसे ज्यादा बिगड़ते भी हम ही हैं, है ना। वही चीज यहाँ है, चूँकि आपके पास इतनी सारी इंफॉर्मेशन है तो एट टाइम्स जो इंफॉर्मेशन आपके लिए रिक्वायर्ड नहीं भी है आप उसमें घुस जाते हैं। मैंने देखा है कई बच्चों को जो एलएलबी की तैयारी में एलएलएम के क्वेश्चंस जो है वो लगा रहे हैं, एलएलएम एंट्रेंस एग्जामिनेशन के, तो ये भी होता है। इसलिए प्लीज do make sure कि आप ऐसी गलतियाँ ना करें, बिकॉज अल्टीमेटली आपको ये पता होना चाहिए कि ये सारी की सारी चीजें आपको एंड में एग्जाम में काम आनी चाहिए। अगर वो नहीं आ रही हैं, don't go for it, because internet पे बहुत चीजें फ्लडेड हैं। दैट डजेंट मीन सब कुछ पढ़ना होता है, दैट डजेंट मीन कि आपको एक ह्यूमन मशीन बनाया जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ अगर आप स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से सही डायरेक्शन में तैयारी करते हो तो आप ये चीज कर सकते हैं। इसी के साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज है मेक योर एवरीडे काउंट। कहने का मतलब आपका हर एक दिन जो है वो मायने रखता है। आपको अपना टाइम, अपने दिन कुछ इस प्रकार से प्लान करने चाहिए जहाँ पर आपका हर एक दिन लिटरली काउंट्स। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार आज पढ़ाई नहीं हुई ना, कल कर लेंगे, कल पता चला कुछ और हो गया, कल दो दिन ही तो नहीं हुई, परसों कर लेंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। Every single day of yours count. इसीलिए आप अपना मंथली टारगेट बनाएँ, आप अपना वीकली टारगेट्स बनाएँ, आप अपने डेली टारगेट्स बनाएँ और फिर उन टारगेट्स को फुलफिल करने की कोशिश करें, चेष्टा करें। आप अगर चाहते हो तो इन टारगेट्स को आप अलग-अलग एप्लीकेशंस पर जाकर ऑनलाइन भी, अ, सबमिट कर सकते हो ताकि वो आपको रिमाइंड कराते रहें। फॉर एग्जाम्पल, आप टूडूइस्ट करके चीज होती है उस पर कर सकते हो, या फिर आप ट्रेलो करके चीज होती है उस पर बना सकते हो। That is your choice. These are all free of cost which are available. इनकी मदद से आप अपने एग्जामिनेशन में डेफिनेटली बहुत अच्छा जो है वो, अ, प्लानिंग के साथ एग्जीक्यूशन कर पाएंगे। चलिए जी, and one very important thing, rather than rather than spending your time in watching reels, आपको ज्यादा समय किस पे बिताना है? इन रीडिंग। क्योंकि ये प्रोफेशन जो है वो आपसे चाहता है कि आप चीजों को रीड ज्यादा करें रादर देन कि आप इन चीजों को क्या कर रहे हैं, केवल और केवल और केवल देखे जा रहे हैं in the form of reel. इसीलिए please do develop a habit of reading, please do develop a habit of comprehending things, because ultimately वही चीजें हैं जो आपको एग्जाम निकलवाएंगे और आपको इस करियर में जो है स्ट्रांगली पोज कर पाएंगी आगे। अदरवाइज अगर आप पढ़ नहीं सकते, अच्छे से रीड नहीं कर सकते, तो आपके लिए इस करियर में डेफिनेटली दिक्कत होने वाली है। जी, अब उन बच्चों की बात कर लेते हैं जो आप में से बहुत ज्यादा सीरियस हैं अपने इस एग्जामिनेशन को लेकर और उनका यह मानना है कि काश हमें कोई सही डायरेक्शन, सही दिशा और सही दशा में ले आता, best of the best content हमें प्रोवाइड कर देता, हमें समझा देता इसको पढ़ना कैसे है और फिर हमें गाइड कर देता। अगर आप उस कैटेगरी में फॉल करते हो जहां पर you want it anyhow, then I I would say आपके लिए ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि अभी अनअकैडमी आपके लिए डिफरेंट बैचेस लेकर आया है जिनकी मदद से आप बेस्ट ऑफ द बेस्ट चीज जो है वो अचीव कर सकते हैं and at the same time heavy discount पे। कैसे? देखिए, अगर आप तैयारी कर रहे हो फाइव ईयर एलएलबी की, let me write it down, या अगर आप तैयारी कर रहे हो फाइव ईयर एलएलबी की, फाइव ईयर एलएलबी के लिए अनअकैडमी का MHCET और CUETUG, CUETUG, जिसके तहत आप अलग-अलग सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में जाकर अपना फाइव ईयर का लॉ जो है वो कर सकते हैं। तो अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो उसके लिए माइस्ट्रो बैच जो है वो ऑलरेडी लाइव हो चुका है, जो कि आपके लिए पहले फिफ्टी थाउजेंड रुपीस का कॉम्बो था, लेकिन डिमांड इतनी ज्यादा है और लोगों की रिक्वेस्ट्स इतनी ज्यादा थी, तो फिर अनअकैडमी डिसाइडेड कि इसको जो है आपके लिए हेवीली सब्सिडाइज कर दिया जाए। तो अब ये प्राइस जो है वो आ गया है nine thousand five hundred ninety nine. However, आप इसको और भी ज्यादा सब्सिडाइज्ड प्राइस में पा सकते हैं अगर आप एक कोड का यूज करते हैं, and that code is B A R five. ये बार फाइव कोड का आप जैसे ही यूज करोगे, you will get to see the maximum discount जो आपको अनअकैडमी के पोर्टल पर मिल सकता है। इसी के साथ अगर हम आते हैं आगे, जो बच्चे थ्री ईयर एलएलबी की तैयारी कर रहे हैं, थ्री ईयर यानी आप C U E T P G की तैयारी कर रहे हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी आप जाना चाहते हो, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी आप जाना चाहते हो, तो इन सभी यूनिवर्सिटीज के लिए जो एग्जामिनेशन होता है वो होता है C U E T P G.
ठीक है, साथ ही साथ अगर आप इस CUET PG बैच में जुड़ना चाहते हैं तो करंट प्राइस जो है वो है 7199 रुपीज, जो कि ऑलमोस्ट 9000 रुपीज के डिस्काउंट पे है। अगेन इस पे अगर आपको और डिस्काउंट चाहिए तो ये कोड जो है मैं आपको बता रहा हूं, दिस इज बार फाइव, इस कोड का उपयोग करें and get yourself a maximum discount. इसके अलावा अगर आप CUET PG और MHCET दोनों एग्जाम की तैयारी कर रहे हो थ्री ईयर के लिए, थ्री ईयर के लिए, देन MHCET और CUET PG LLB का जो बैच है दैट इज विक्ट्री बैच, जो चाहता है कि आपकी जीत यहां पर हो, वो जो है आपको अभी बीस हजार रुपए के डिस्काउंट के साथ 10,399 रुपीज में मिल रहा है। हाउएवर अगेन आप चाहोगे कि इसको सब्सिडाइज कर दें तो आप ये चीज कर सकते हो यूजिंग द कोड बार फाइव। जैसे ही आप बार फाइव कोड का यूज करेंगे you will get to see the maximum discount. ठीक है, अब मैं आपको ये चीज करके भी दिखा देता हूं ताकि आप में से जो बच्चे चाहते हैं कि उनको कैसे ये चीज अवेल कर सकते हैं तो उनको भी थोड़ी सी मदद मिल जाए। आपको करना कुछ नहीं है, आपको जाना है क्रोम पे। क्रोम पे जाने के बाद आपको Unacademy CLAT पे सिलेक्ट करना है। जैसे ही वेबसाइट आएगी आप कुछ इस प्रकार से उस पे जा सकते हैं। अब यहाँ दो ऑप्शंस दिख रहे होंगे, आप यहाँ देख सकते हैं। एक तो आपको CLAT and other 5 year LLB exams दिख रहा है और दूसरा जो है जब आप यहाँ क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल जी, वन सेकेंड गाइस, एक सेकेंड दीजिएगा, I guess there is an issue with this IIT CAT and other MBA. जी हमारा जो <laughs> लिखने का पैड है, I guess it is not working. एक सेकेंड रुके जी। तो लेट सपोज ये हम आए क्लैट तक, तो आपको आना है यहाँ पे, फिर उसके बाद आपको जाना कहाँ है, ये स्टोर दिख रहा है। जैसे ही आप स्टोर पे आएंगे आप देख सकते हैं ये माइस्ट्रो बैच जैसे आपको यहाँ दिख रहा है, ये आपका 5 ईयर LLB के लिए है। हम इस पे जाएंगे, आपको प्राइस जो है वो अभी दिख रहा है। आप इस पे ज्वाइन बैच पे जाइए। ज्वाइन बैच पे जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक कोड का यूज करना है। And what is that code?
बार फाइव। कहाँ पे डालोगे आप ये कोड? ये कोड आप जैसे ही इनपुट करोगे यहाँ पे, दैट इज रेफरल कोड पे, तो आपको ये जो प्राइस है ये और भी ज्यादा सब्सिडाइज हो जाएगा, ये पूरा जो है वो यहाँ पर माइनस हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप इस कोड का यूज करिएगा बार फाइव एंड डेफिनेटली फिर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जो है वो देखने को मिलेगा। I hope I am clear with all of this. इसी के साथ आप सभी से लेना चाहेंगे विदा, and I would request everybody of you कि जो भी बच्चे सीरियस हैं एग्जामिनेशन के लिए अभी जाइए and get yourself the best of the best courses जो मैंने यहाँ पर आपको बता रखे हैं as per your requirement, because definitely these exam these courses will help you in not only in cracking the examination but cracking them with good marks, so that आपको आपका डिजायर्ड कॉलेज जो है वो मिल सके। With this I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।